नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार मैं naresh mahanand आपका life show में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम चर्चा करने वाले हैं कि शरीर को विनाश के लिए इस्तेमाल करेगा शैतान, और शरीर के लिए अगर हम मेहनत करेंगे तो हम अपने विनाश का कारण खुद होंगे। ये बाइबल कहती है, मैं नहीं कहता। तो किसके लिए हम मेहनत करें, चलिए हम शुरू। तो आज हम शरीर के लिए किस प्रकार से मेहनत कर रहे हैं या शरीर के लिए हम बटोर रहे हैं, वो क्या-क्या चीज़ है। जैसे कि पहला तो घर है, जिसके लिए हम बहुत मेहनत करते हैं, घर बनाते हैं या घर रहने के लिए बहुत सारे पैसे का इंतजाम करते हैं या पैसे के लिए भी मेहनत करते हैं ना, कितना ज़्यादा यूज़ करते हैं अपने आप को, शरीर को, night duty, over time, full duty और फुल टाइम इस प्रकार से करते हैं। फिर कपड़ा, कपड़े के लिए अपने शरीर को अच्छे कपड़े देने के लिए हम ना जाने कहाँ कहाँ जाते हैं और नए नए कपड़े खरीदते हैं। और उसके बाद यहाँ पर, अ, जैसे कि हम, अ, कार भी खरीदते हैं, है ना, कार खरीद रहे हैं, बाइक खरीद रहे हैं, जो भी है, मतलब एक शान शौकत वाली ज़िंदगी के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं। फिर उसके बाद नए नए मोबाइल खरीद रहे हैं, छः महीना चला रहे हैं, एक साल में चला रहे हैं, फेंक दे रहे हैं, फिर नया मोबाइल खरीद रहे हैं। फिर भोजन, भोजन के लिए अच्छे अच्छे महंगे फूड खा रहे हैं, फास्ट फूड आइटम खा रहे हैं, जो शरीर को अच्छा लगता है वही वही चीज़ भोजन हम कर रहे हैं। और फिर उसके बाद शरीर का तो और एक फेवरेट चीज़ है, वो है व्यभिचार। व्यभिचार जो है वो भी कर रहे हैं। तो शैतान जो है चारों साइड से, अ, व्यभिचार करने के लिए शरीर का फुल इस्तेमाल करता है। तो इस प्रकार से ये सारे चीज़ों के लिए जो भी शरीर के लिए हम बोते हैं, है ना, शरीर के लिए जो बोते हैं वही हमारे लिए विनाश का कारण बन जाता है, क्योंकि शरीर तो यहीं पे व्यर्थ होगा। और ये शरीर के लिए हमें इस्तेमाल करने से पहले अपने आप को चौकन्ना करना पड़ेगा, कहेंगे मैं शरीर के लिए तो नहीं कर रहा हूँ। हम सोचते हैं कि एक अपनी life स्टाइल जीते हैं, लेकिन वो life स्टाइल कम और शरीर के लिए हम ज़्यादा कर रहे हैं, है ना। तो कोई भी फैसला आप ले रहे हैं तो एक, एक नोट बनाइए, एक कागज, एक कागज बन, ए, लि-, में आप एक साइड लिखिए कि आप क्या फैसला ले रहे हैं और उस फैसले से आपके शरीर को कितना बेनिफिट हो रहा है, आपके शरीर को कितना लाभ हो रहा है, और उस फैसले से आपके आत्मा को यानी कि आपकी धार्मिकता को कितना लाभ हो रहा है, और उस फैसले से आपके परिवार को, आपके माता-पिता को और आपकी पत्नी को, आपके बच्चे को क्या-क्या बेनिफिट हो रहा है, ये सारे चीज़ लिखिए। तब उसके बाद आपको पता चल जाएगा। और उसके बाद वचन से देखिएगा कि आप शरीर के लिए जी रहे हैं कि आत्मा के लिए जी रहे हैं। दोस्तों एक बात बता देना चाहता हूं, यहाँ पे पहला कुरिन्थी पांच का पांच जब हम पढ़ते हैं तो यहाँ पे शरीर को क्या चीज के लिए सौंपा गया है, देखिए यहाँ पे पढ़ते हैं पहला कुरिन्थी पांच का पांच में लिखा हुआ है कि शरीर के विनाश के लिए शैतान को सौंपा जाए ताकि उसकी आत्मा प्रभु यीशु के दिन में उद्धार पाए। तो शरीर को विनाश के लिए सौंपा गया है, तो शरीर को बचाने का कोशिश मत करिए। शरीर को देखिए, यहाँ पे मेन जो है, हम परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह को इसलिए ग्रहण किए हैं, उसके आज्ञाओं को इसलिए मानते हैं, नरक से बच सकें, पापों से बच सकें, हर एक प्रकार की बुराई से बच सकें, ये सारी बातें। अब बोलेंगे कि यीशु मसीह को ग्रहण करने से क्या फायदा जब हमको शारीरिक जीवन में ही लाभ नहीं मिल रहा है, सिर्फ आत्मिक जीवन में लाभ मिल रहा है। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप घर मत बनाओ, कप-, कपड़ा मत खरीदो, खाना मत खाओ, है ना। आपको अपने जीवन को बड़े ही सही ढंग से जीना है। मतलब आप ओनली 20% बॉडी के लिए, शरीर के लिए करें, है ना, शरीर की चिंता करें, और 80% आत्मा के लिए करें, तो वो ऑलरेडी ही आपका बॉडी एकदम सही रहेगा और सारे चीज़ों को परमेश्वर देगा हमको। चलिए हम वचन से देखेंगे, और भी वचन है जो हमको बताएगा कि किस प्रकार से हम अगर शरीर के लिए करते हैं तो क्या होगा हमारे साथ, और बॉडी के लिए करेंगे मतलब आत्मा के लिए करेंगे तो क्या होगा हमारे साथ। तो यहाँ पे गलातियों में देखेंगे हम, गलातियों 6 अध्याय उसका यहाँ पर देखेंगे कि आठ, आठ में क्या लिखा हुआ है, और यहाँ पे 6 अध्याय का 8 में लिखा हुआ है कि क्योंकि जो अपने शरीर के लिए बोता है वह शरीर के विना, शरीर के द्वारा विनाश की कटनी काटेगा। देखिए, जो शरीर के लिए बोता है, यानी कि शरीर के लिए आप जो भी प्लानिंग कर रहे हैं वो सारे चीजें शरीर की सुख अभिलाषा के लिए जो भी प्लानिंग आप कर रहे हैं वो आपके लिए विनाश की कटनी काटेगा, और जो आत्मा के लिए बोता है वह आत्मा के द्वारा अनंत जीवन की कटनी काटेगा। तो आप आत्मा के लिए क्या बो रहे हैं और शरीर के लिए क्या बो रहे हैं, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट रखता है आपके जीवन के लिए। अगर आप आत्मा के लिए जो भी बो रहे हैं वो विनाश की कटनी नहीं तो काटेगा कि कटनी काटेगा। शरीर के लिए आप जो बोएँगे वो विशा-, विनाश की कटनी काटेगा, लेकिन आत्मा की कटनी, आत्मा के जो आप बोएँगे आत्मा के लिए वो, अ, अनंत जीवन की कटनी काटेगा। तो और वचन हम यहाँ पे देखते हैं, अ, गलातियों, यहाँ पे लिखा हुआ गलातियों 5 उसका, हाँ यहाँ पे 5 का 22 से 24 यहाँ पे देखते हैं। तो आत्मा के लिए किस प्रकार से हम बोएँ, क्या चीज बोएँ, आत्मा से हमको कौन-कौन से बेनिफिट्स मिलेगा या हम आत्मा से कैसे काम कर सकते हैं। अगर आप परमेश्वर के दास हैं, प्रभु यीशु मसीह के, अ, अनुयायी हैं, प्रभु यीशु मसीह को मानने वाले हैं, उसके वचन को मानने वाले, तो आपके अंदर ये सब चीज़ मिलेगा। और एक भी चीज़ इसमें से नहीं मिला तो आप मसीही नहीं हैं, आप शारीरिक व्यक्ति हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे पढ़ते हैं 22 से 24, गलातियों 5 उसका 22 से 24, हाँ देखते हैं यहाँ पे। तो पर आत्मा का फल प्रेम, आनंद, शांति, धीरज, कृपा, भलाई, विश्वास, नम्रता और संयम है। ऐसे ऐसे कामों के विरुद्ध में कोई भी व्यवस्था नहीं, और जो मसीह यीशु के हैं उन्होंने शरीर को उसकी लालसाओं और अभिलाषाओं समेत क्रूस पर चढ़ा दिया है। देखिए, शरीर को आप मार चुके हैं, शरीर को क्रूस पर चढ़ा चुके हैं। क्रूस में चढ़ाने का मतलब होता है कि दुख देना। तो आप शरीर को अपने दुख दो, ऐसा नहीं कि चाकू घोपो या फिर खून निकालो, लेकिन यहाँ पे बोल रहा है कि आत्मा के फल को ग्रहण करो, खुद ब खुद शरीर को दुख आना स्टार्ट कर देगा। तो आत्मा के फल को कैसे हम ग्रहण करेंगे? जब आप किसी से प्रेम करोगे, है ना, शरीर तो चाहता है कि किसी से प्रेम ना करो, है ना, किसी के विरुद्ध में, अ, कोई प्रेम ना करो, वो तो चिढ़ता है, वो ईर्ष्या रखता है, घमंड करता है, विचार करता है, है ना। तो यहाँ प्रेम करेंगे आप, आप खुश रहेंगे, आप जो खुश रहेंगे, आनंद रहेंगे, है ना, आपके अंदर शांति बना रहेगा, आपके अंदर धीरज रहेगा परमेश्वर का, आपके अंदर कृपा रहेगा, भलाई रहेगा, विश्वास रहेगा परमेश्वर का, आप नम्रता रहेंगे और नम्र रहेंगे और संयम रहेंगे। ऐसे ऐसे कामों के विरुद्ध में कोई भी व्यवस्था आज तक के कुछ भी नहीं बोला है। ये बेस्ट चीज है जो आप अपने आत्मा को स्ट्रांग कर सकते हैं और शरीर को भी स्ट्रांग कर सकते हैं इससे, है ना। ये जो है एक, एक सिक्के के दो पहलू के जैसे है। अगर आप शरीर को ज़्यादा बात मान रहे हैं उसका, तो वो शरीर बुरा मान, बुरा बनते जाएगा, है ना, जो कि विनाश हो जाएगा। और आत्मा के ऊपर आपने बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया, जो कि वो आपके अनंत जीवन के लिए है। दोस्तों, ये आत्मा और ये शरीर, ये दो व्यक्ति हैं जो हमें अनंत जीवन, एक तो है हमें अनंत जीवन की ओर ले जाता है और दूसरा, दूसरा हमें पाप की ओर भी ले जाता है और अनंत जीवन की ओर भी ले जाता है। वो क्या है? वो है शरीर। हमें अनंत जीवन की ओर भी वही ले जाता है और हमें पाप की ओर भी वही ले जाता है, क्योंकि शरीर की अभिलाषाओं को जब हम क्रूस पे चढ़ा देंगे तब वो हमें अनंत जीवन की ओर ले जाता है। शरीर के, अ, इच्छाओं को जब हम पूरा करेंगे तो हमें नरक की ओर ले जाता है, विनाश की ओर ले जाता है। तो हम किस प्रकार से आत्मा और शरीर को एक साथ चला सकते हैं? वो आत्मा और शरीर, देखिए, आत्माओं की, आत्माओं के परमेश्वर के वचन से, आत्मा की इच्छा से, आत्मा के कार्यों से शरीर की अभिलाषा को हम मार सकते हैं। शरीर को उतना ही इस्तेमाल करिए जितना उसे इस्तेमाल किया जाना चाहिए वचन के अनुसार। तो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो से ये सीखा कि अगर हम शरीर के लिए मेहनत कर रहे हैं तो हमारे लिए नरक तैयार है, विनाश हमारा होने वाला है। लेकिन हमें आत्मा के लिए तैयार करना है अपने आप को, ना कि शरीर के लिए। तो प्लानिंग मत करिए, है ना, प्लानिंग मत करिए कि मेरे को ये करना वो करना या ऐसे करूंगा वैसे करूंगा। परमेश्वर जो चाहता है वो होगा मेरे जीवन से, बस मुझे परमेश्वर के आज्ञा का पालन करना है। प्लानिंग परमेश्वर करेगा आपके जीवन के लिए। फिर देखिए, आप शरीर को भी परमेश्वर की महिमा के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि शरीर के कार्य ही हैं जो आत्मा को नंबर देते हैं या उसके व्यवहार को बताते हैं। आत्मा तो खुद निकल करके कुछ नहीं कर सकता ना। शरीर के कार्य ही आत्मा को व्यवहार या आचरण बताते हैं। शरीर का आचरण ही आत्मा को अच्छा या बुरा बताता है, है ना। तो हमारे शरीर को सही इस्तेमाल करें। शरीर के विरुद्ध में है सारा वचन बाइबल, तो हम शरीर के विरुद्ध में हो जाए ताकि परमेश्वर का वचन हमसे मेल खाए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। इसी प्रकार से हम नए नए वीडियो को आपके पास लाते रहेंगे और आपको बताते रहेंगे, आपके मसीह जीवन को स्ट्रॉन्ग करते रहेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें, और आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को हमारे जा कर के लाइक कर सकते हैं, हमें फॉलो कर सकते हैं। इस प्रकार से नए नए वचन को आप सीख सकते हैं वहाँ भी। तो तब तक के लिए हम आपसे अलविदा चाहते हैं। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। नमस्कार, गुड बाय।